स्टूडेंट, मैं शंकर कुमार, स्वागत है आप सभी का जादूगर मित्र में। Bihar_board से बहुत बड़ा अपडेट निकल करके सामने आया। राज्य के सरकारी स्कूलों से रोज़ जो है एक हज़ार बच्चों का नाम जो है काटा जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक हज़ार बच्चों के नाम जो है रोज़ कट जाते हैं। अब तक जो है तेईस लाख सत्तर हज़ार छात्रों के नाम जो है कटे हैं। आपको बता देना चाहते हैं, एक हज़ार जो बच्चों का जो नाम रोज कट रहा है, इससे जो है शिक्षक भी नाराज़ और गार्जियन भी नाराज़ और बच्चे भी नाराज़। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप लोग स्कूल नहीं जाएंगे तो इसी तरह से सभी का जो है नाम कट जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप लोग स्कूल नहीं जाते तो क्या-क्या प्रक्रिया होगा, आपका एडमिशन भी कहीं नहीं होगा। लगातार अनुपस्थित रहने वाले बच्चों के जो है नाम स्कूल से काटने का काम सितंबर से यानी दो हज़ार तेईस से शुरू हुआ है, जो अब तक जो है काटा ही जा रहा है, जो अब भी जारी है। आपको बता देना चाहते हैं, आलम यह है कि अब भी प्रतिदिन औसतन जो है एक हज़ार बच्चों के नाम काट, काटे जा रहे हैं स्कूलों में। सभी स्कूलों में जिला के शिक्षा विभाग को आने वाली रिपोर्ट में यह जानकारी मिली है। दिसंबर माह में अब तक जो है सोलह हज़ार से अधिक बच्चों के नाम स्कूल से यानी स्कूलों से काटे गए हैं। हालांकि शुरू से अब तक की बात करें तो सितंबर से लगभग जो है तेईस लाख सत्तर हज़ार बच्चों के नाम काटे गए हैं। इतने सारे बच्चे के नाम जो है कटे हैं, बहुत बच्चा का जो है भविष्य खराब हो सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं, स्कूलों से लगातार कई दिनों तक अनुपस्थित रहने वालों बच्चों के नाम जो है काटे जा रहे हैं। इनमें सर्वाधिक संख्या उन बच्चों की है जो सरकारी के साथ ही निजी स्कूल में भी नामांकित हैं। वे बच्चे का नाम काटे जा रहे हैं जो बच्चा जो है प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, जो जो आ, सरकारी से आ, भी नाम लिखवा करके और जो है प्राइवेट में भी नाम लिखवाए हैं, उनका जो है ज़्यादातर नाम कट रहा है। इस संबंध में शिक्षा विभाग की ओर से जिलों को दिए निर्देश में यह साफ कहा गया था कि लगातार पंद्रह दिनों तक स्कूल से अनुपस्थित रहने पर छात्रों के नामांकन रद्द कर दिया जाए। ये जो है विभाग से ही आदेश है। अगर आप लोग स्कूल नहीं जाएंगे तो आपका नाम जो है कट जाएगा, वो क्लास टेंथ का ही हो या इंटर वाले हो या मैट्रिक वाले हो, हम बता देना चाहते हैं सभी को स्कूल करना जरूरी है। यह जो है निर्देश हर विद्यार्थी की ट्रैकिंग की जाए और देख जाए कि कहीं वह एक ही साथ दो विद्यालयों में नामांकन तो नहीं कराया है। ये भी आपको जो है देखना है। ऐसे छात्र का नाम काटने के डर से लगातार जो है पंद्रह दिनों तक अनुपस्थित नहीं रहते हैं और बीच-बीच में sarkarischool में आते रहते हैं। ऐसे छात्र किसी निजी विद्यालय में नियमित रूप से जाते हैं, पर सरकारी योजनाओं की राशि प्राप्त करने के लिए वह जो है दोनों स्कूल, स्कूलों में नामांकन कराए रहते हैं। तो ऐसे विद्यार्थी का जो है नाम काटा जा रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं अब तक तेईस लाख से ऊपर बच्चा का जो है नाम कट चुका है। आपको बता दें कि जिन छात्रों का नाम कट यानी काट दिए जा रहे हैं उन्हें जो है sarkari school में मिल रही योजनाओं जैसे छात्रवृत्ति हो गया आदि से वंचित कर दिया जाएगा और डीबीटी के माध्यम से उसको पैसा भी नहीं दिया जाएगा। खबरें थी कि कुछ छात्र प्राइवेट व सरकारी स्कूलों में दो दो जगह नामांकन कराकर योजनाओं का दोहरा लाभ लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसे विद्यार्थी का नाम जो है काटा जा रहा है। अगर उनमें से हैं तो आप लोग जो है निजी स्कूल से नाम कटवा करके sarkari school में पढ़ें, अच्छा रहेगा ताकि जो आपका जो है सर्टिफिकेट आगे मिले। और क्लास टेंथ के जितने भी स्टूडेंट हैं उसको भी स्कूल करना अनिवार्य है। क्लास ट्वेल्थ के जितने भी छात्र छात्रा हैं उसको भी स्कूल करना अनिवार्य है, नहीं तो वो जो है आपका नाम काटा जाएगा और जो है नाम कटने के बाद जो आपका किसी भी स्कूल में एडमिशन नहीं होगा। तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी को पता लगे। Thank you, धन्यवाद।